लाइव न्यूज़ खबर तो पक्की है।
मुखिया तेरी मनमानी नहीं चलेगी। नहीं चलेगी, नहीं चलेगी। एक एक प्रखंड में धरना दिलवाने का काम करेंगे और अपने हक अधिकार लेने के लिए।
वार्ड संघ जिंदाबाद। जिंदाबाद जिंदाबाद।
वार्ड संघ जिंदाबाद।
जिंदाबाद जिंदाबाद। Nitishkumar मुर्दाबाद। मुर्दाबाद मुर्दाबाद।
नमस्कार, मैं शंभू कुमार, आप देख रहे हैं द लाइव न्यूज़। मैं अभी वैशाली जिला के Mahnar प्रखंड में हूँ और मैं कई मैं कई दिनों से Mahnar पटना में भी प्रोटेस्ट प्रोटेस्ट का मैं रिपोर्टिंग कर रहा था वार्ड सचिव को लेकर के, वार्ड सदस्य को लेकर के। वहाँ पर एक ऐसा समस्या था कि छः दिन से भूख हड़ताल पर थे दो वार्ड सदस्य और वहाँ पर कोई सुनने के लिए नहीं आ रहे, सरकार के नुमाइंदा भी वहाँ सुनने के लिए नहीं आ रहे थे। उनकी हालात ये थे कि जान भी खतरे में जा सकती थी। और बात ये थी कि जो मंत्री है, पंचायती राज के जो मंत्री है, वार्ड सदस्य को मूर्ख शब्द से संबोधन करते हैं। सारे मुद्दे पर बात करने के लिए मेरे साथ जुड़ रहे हैं वैशाली जिला के वार्ड संघ के अध्यक्ष हैं क्रांति बाबू हैं, उनसे मैं बात करने की कोशिश कर रहा हूँ। आप लोग को अधिकार ही नहीं दिया गया, वार्ड का जो अधिकार है वो अधिकार से आप लोग को वंचित किया जा रहा है।
सबसे पहले आपको और आपके चैनल को मैं धन्यवाद करता हूँ। Mahnar प्रखंड वैशाली जिला में अव्वल प्रखंड आता है। आज Mahnar प्रखंड का जो स्थिति वस्तु है वह बहुत ही दयनीय है। जो सरकार अभी महागठबंधन के सरकार चल रही है, मुझे स्वास्थ्य खराब होने के कारण पटना में भूख हड़ताल चल रहा था। गणेश प्रसाद चौधरी प्रदेश अध्यक्ष थे, उन्होंने भूख हड़ताल रखा और लगभग 11 से 12 रोज भूख हड़ताल रखा। आश्वासन क्या मिला नहीं मिला मुझे पूरी जानकारी नहीं है, लेकिन मैं आपके चैनल के माध्यम से मैं कहना चाहता हूँ, जो Mahnar प्रखंड का जो जर्जर स्थिति है, हमारे एक सौ छिहत्तर वार्ड अध्यक्ष हैं Mahnar प्रखंड में, हर वार्ड में समस्याएं हैं। मुखिया जी, पंचायत सचिव, बीपीआरओ, बीडीओ साहेब। एक तो हम लोगों को सरकारी दिशा निर्देश जो अभी तक नहीं आया कि योजना वार्ड स्तर पर दिया जाए, और वार्ड स्तर पर योजना भी नहीं दिया गया। मैं आपको बता देना चाहता हूँ आपके चैनल के माध्यम से कि जब 15 अगस्त 26 जनवरी में सरकार ने घोषणा किया था एक हज़ार रुपया देने का हर वार्ड में वार्ड अध्यक्ष को तिरंगा झंडा लहराने के लिए, वह भी घोटाला कर गया, वह भी पैसा नहीं दिया गया। जब हम लोगों का प्रशिक्षण तीन दिवसीय दिया गया, उसमें बुक घोटाला किया गया। Mahnar के प्रखंड कर्मी के द्वारा जब उप मुखिया और मुखिया जी को पाँच पाँच किताब दिया गया, वही जो है से हमारे वार्ड अध्यक्ष को मात्र तीन किताब दिया गया। हम लोगों ने इसका पुरजोर विरोध किया तो कहीं कहीं कुछ लोगों को किताब मिला, अभी तक और लोगों को किताब तक नहीं मिला है। योजना की बात, जो समस्याएँ आती है Mahnar प्रखंड में, हमारे एक एक वार्ड अध्यक्ष बीपीआरओ से लेकर के बीडीओ साहब और एसडीओ साहब तक जाने का काम किया, लेकिन उस पर कोई सुनवाई नहीं होती है। हम लोगों ने सोचा है कि एक जनवरी से लेकर के पंद्रह जनवरी के बीच हम लोग एक दिवसीय धरना कार्यक्रम करेंगे और अपने मांग को जो है से बखूबी तरह से मांगने का काम करेंगे। अगर मांग मिलता है तो ठीक है, अगर ना मांग नहीं मिलता है तो हम लोग आगे बढ़ने का काम करेंगे, सड़क से लेकर सदन तक जाने का काम करेंगे, भूख हड़ताल करने का काम करेंगे, अनशन पर जाने का काम करेंगे और जिला में भी एक दिवसीय धरना देने का काम करेंगे। और वैशाली जिला में सोलह प्रखंड हुआ करता है, एक एक प्रखंड में धरना दिलवाने का काम करेंगे और अपने हक अधिकार लेने के लिए।
मेरा नाम अमरेश कुमार सिंह हुआ, प्रखंड कोषाध्यक्ष हैं। ये बात एक Mahnar के ही नहीं है कि ये पूरे बिहार के जो हाँ हाँ ये स्थिति बना हुआ है कि या तो सरकार ये वार्ड वार्ड का चुनाव ही नहीं कराए
ये पूरा स्टेट का मामला है। हम्म।
और जब कराते हैं, कराए हैं तो उसका बखूबी से जो है कि उसको धरातल पर उतारा जाए और उनका विकास का काम उस उनके थ्रू वार्ड के सदस्य के थ्रू होना चाहिए, जो कि जो वार्ड सदस्य जो वादा किए हैं आम जनता से और उनका जो है कि वो विकास नहीं होगा, उनका काम नहीं होगा, तो वो नेक्स्ट टाइम वो अगला को जो वोट नहीं देंगे।
आपको वोट नहीं देंगे।
तो
और जनता जनता को क्या पता कि आपको क्या मिला है क्या नहीं।
क्या मिला कि नहीं मिला। और इसमें जो है कि जो कुछ मुखिया जी के चापलूसी जो वार्ड सदस्य लोग हैं उनको वो फोड़ के फोड़ के और वो जो है कि वो अपना जो है कार्यकारिणी के बैठक करा ले रहे हैं और जो मन मनमानी काम करा रहे हैं अपने अपने वार्ड में, अपना अपना पंचायत में मुखिया जी। और उसका जो है कि मुखिया उतना तेज नहीं है, जहाँ उनको सबसे बड़ा चोट्टा है बी पी आर ओ, सबसे ज़्यादा बड़ा चोट्टा है सचिव, पंचायत सचिव। और पंचायत सचिव जो चोट्टा जो है, जो वो चोटपनी करता है, मुँह देखल बात करता है, सबको लड़ा कटा कर मार देगा पूरे पंचायत को। जो स्थिति बना हुआ है।
कम इधर कंप्लेन लेके आप लोग नहीं जाते हैं क्या ऊपर?
कंप्लेन लेकर के ये बी पी आर ओ सर के जाके कितना बार हम लोग कहे, कितना बार बवाल हुआ हमारे जो है कि ये ये कौन पंचायत था जी जो मारपीट हुआ था सर, सरमसपुर में, आप आप वहाँ गए थे, इसी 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 चक्कर में इसी इसी फेरा में ना मार लगा था पंचायत सचिव को।
यहाँ।
ये एक एक वही पंचायत सचिव के नहीं है, ये पूरे Mahnar के, ये पंचायत सचिव का जो है कि पूरे के पूरे जो है कि घोटाला में सबसे बड़ा आती सर्वोच्च हाथ है तो वो पंचायत सचिव का है, और पंचायत सचिव को छत्र छाया देते हैं हमारे बीडीओ साहब, हम हमारे बीपीआरओ साहब, और, और जो है कि ऊपर के जो डीडीसी साहब के जिनका कहा जाता है, जैसे हमारे यहाँ अलीपुर हट्टा पंचायत में जो कि वहाँ से जो है कि कचरा प्रबंधन का सैंतालीस लाख रुपया जो निर्गत है एक पंचायत को, जो जो कि हमको मालूम जो है, हाँ आप लोगों का क्या है हम हमको मालूम नहीं है। बाकी सैंतालीस लाख रुपया जो आया है उसका जो अभी तक जो Mahnar प्रखंड में कहीं भी कोई भी काम नहीं हुआ है।
आए दिन हम तो पटना में रहते हैं, आए दिन तो आपका डेली वार्ड सचिव और वार्ड संघ वहाँ हमेशा दो तीन दिन पर कहीं ना कहीं से आकर लोग धरना देते ही रहते हैं पटना में।
तो हम लोग भी तो जो जो है कि ये हम हमारे जो मुंद्रिका जी जो है जिला में भेजे, स्टेट में भेजे हैं, मुख्यमंत्री के जनता दरबार में भेजे हैं लेटर, कहाँ से को, कोई सुनवाई।
चौधरी जी वाले में भी गया था।
हाँ, अभी सचिव का भी चल रहा है।
रही अभी अपना प्रखंड Mahnar की, अगर पूछते हैं तो गठबंधन की सरकार में जो अभी सरकार बोल रही है, जो पहले नीति पर थे कि यहाँ दवाई, सुनवाई और शिक्षा, पढ़ाई, और तीनों इनकी फेल है। अगर मेरे से व्यक्तिगत तौर पर पूछते हैं तो मैं अपनी प्रखंड का, मेरे पंचायत में चौदह वार्ड है, जिसमें से मुखिया को अभी तक फिफ्टी प्लस वन चाहिए योजना खोलने के लिए। आठ वार्ड अभी तक हस्ताक्षर नहीं किए हैं किसी योजना पंजी पर, योजना की संचालन। इसके विषय में मैं अपनी प्रखंड में बीडीओ, बीपीआरओ और जिला तक, डीएम तक दिए हैं, फिर अंततः मुख्यमंत्री साहब को दिए हैं जनता दरबार के लिए, अभी तक डेट नहीं मिला है। लेकिन कहीं कोई आवेदन पर अगर कोई भी पद पदाधिकारी के नाम पर बोलते हैं, सारे मिली भगत में हैं। कोई बोलते हैं बीडीओ को बोलते हैं, बोलते हैं मेरा काम नहीं है, बीपीआरओ का है। बीपीआरओ को पूछते हैं तो वो बोलते हैं ठीक है हम जांच कर लेंगे। अभी तक जब जिला से जांच की
एक सर ये बताइए, आप लोग का डिमांड जो है वहाँ भी हम देख रहे हैं पूरा नहीं हो रहा।
डिमांड हमारी हम्म,
नहीं, मेरी बात सुन लीजिए एक मिनट। अगर एक दिवसीय धरना प्रदर्शन करते हैं यहाँ पे, अगर यहाँ से आपकी सुनवाई नहीं हुई तो उसके आगे क्या करेंगे फिर आप?
हमारी यहाँ से धरना प्रदर्शन से नहीं हुई, हम जिला स्तर में जाएंगे, जिला से नहीं होंगे हम पटना पर प्रदेश में, और नहीं होगा तो हम सारे अभी एकजुट, जैसे पटना से निर्देश मिला है, एकजुटता दिखाते हुए हम सब, जब कोई काम ही नहीं मिलेगा हम लोग अपना त्यागपत्र सरकार को सौंप देंगे।
सौंप देंगे। प्रोटेस्ट आप किस मुद्दे पर कर रहे हैं?
जी, प्रोटेस्ट करने हम लोगों का डिमांड ये है, सभी वार्ड अध्यक्ष का और वार्ड अध्यक्षा जो भी हैं उनका ये है कि हम लोगों को सरकार ने जो वादा किया था, सात निश्चय योजना या फिर सात निश्चय योजना फेज टू, या हम लोगों का जो हक और अधिकार है वो हम लोगों को चाहिए।
डिमांड डिमांड क्या क्या डिमांड है वो डिमांड सिर्फ बता दीजिए। तो जो आप लोग का अधिकार मिला वो अधिकार को क्रियान्वयन होना है
लेकिन हम लोगों को अभी वर्तमान में ये जान लीजिए कि लोकतांत्रिक जो शासन पद्धति है उसके हम लोग आधार स्तंभ हैं, लेकिन इस आधार स्तंभ को इस प्रकार सरकार कुचल रही है, उनके जो अधिकारीगण हैं वो कुचल रहे हैं, जिसका कोई वर्णन नहीं है।
और उस आधार पर।
इलेक्शन पीरियड में जो जंदाहा क्षेत्र में आए हुए थे Nitishkumar जी, वो स्टेज पर भाषण दिए थे, जो सात निश्चय गली नली वन जो अभी चल रहा है, इसके बाद सात निश्चय टू चलेगा गली नली। और सात निश्चय वन में भी जितने वार्ड अध्यक्ष थे, उनको नली गली और जल नल दिया गया और कानून बनाए और जल नल दिए और गली नली भी दिए। लेकिन उसमें क्या कर दिए, जो डायरेक्ट पैसा वार्ड अध्यक्ष को नहीं देके मुखिया के द्वारा और सचिव के द्वारा वार्ड अध्यक्ष को पैसा दिया गया। उसमें भी वो लोग माने बहुत सारे परेशानियाँ खड़ी की वार्ड अध्यक्ष के साथ में। और दूसरे में तुरंत वो कानून बनाया और अथी नल जल का योजना दिए और तुरंत में माने थोड़ा देर लेट से माने मुखिया जिसको जिस वार्ड में थोड़ा देर किया खाता खुलवाने में, उस वार्ड में पीएचडी विभाग को फिर से मुख्यमंत्री जी दे दिए माने योजना और पीएचडी को दे दिया गया और वार्ड सदस्य से छीन कर पीएचडी को दे दिया गया। उसके बाद नली गली जो चला है उसका अभी तक माने कितना जगह का कार्य किया हुआ है और पैसा उसका पेमेंट माने कार्य पूर्ण है, एम भी बुक है, लेकिन पैसे अभी तक नहीं पेमेंट हुआ है वार्ड अध्यक्ष लोगों को। और उसके बाद जो सात निश्चय नली गली का कार्य बच गया।
अच्छा, हमको एक सवाल बताइए, इस बार के चुनाव में एक साल तकरीबन हो गया, गवर्नमेंट की तरफ से या मुखिया की तरफ जो फंड आता है, आप लोग को फंड एक भी फंडिंग हुआ है?
जी। जी। जी, हम बताते हैं जो जो भी पैसा सरकार ने दी है मुखिया जी को, वो अभी तक कार्य में कार्य अपना करना शुरू कर दिए हैं, लेकिन कोई वार्ड अध्यक्षा को ये नहीं बता रहे हैं जो कौन सा योजना हम चला रहे हैं या कौन सा योजना खोल रहे हैं। न सचिव बताने के लिए तैयार है, न मुखिया बताने के लिए तैयार है। और वार्ड अध्यक्ष को सीधा बात कहा जाता है मुखिया के द्वारा, जो वार्ड अध्यक्ष को ही काम ही नहीं है, वो जितना काम है सब मुखिया के द्वारा कार्य होगा और मुखिया जी ही करेंगे।
ये कौन बोल रहे हैं? कौन बोल रहे हैं?
ये मुखिया जी बोल रहे हैं, सचिव बोल रहे हैं।
ठीक है।
लाइव न्यूज़ खबर तो पक्की है।